मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे Uttar Pradesh result, UP board result के बारे में, दसवीं और बारहवीं के, क्योंकि इस बार रोल नंबर आपको अलॉट नहीं किए गए हैं तो आप कैसे Result को देख पाएंगे। यानी UP board ने नहीं दिए हैं इस बार रोल नंबर, तो कैसे देख पाएंगे अपना Result, यानी कौन से डाटा की ज़रूरत आपको पड़ेगी जो आपको कॉलेज से लेना होगा अपना Result देखने के लिए, क्योंकि अब Result अगले हफ्ते आने की पूरी प्रबल संभावना है। तो आइए देखते हैं कि कौन सी रिक्वायरमेंट है आपको Result देखने के लिए। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। देखिए, ये आगरा जागरण संवाददाता के अनुसार निकला हुआ है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद UP board high school intermediate के विद्यार्थी अपना परीक्षा परिणाम पहले की तरह आसानी से नहीं देख पाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि बोर्ड परीक्षा रद्द होने के कारण उन्हें अपना अनुक्रमांक यानी रोल नंबर नहीं मिला है, तो उन्हें रोल नंबर नहीं दिया गया है, इसलिए उन्हें समस्या हो सकती है। तो उसके लिए एक विकल्प निकाला गया। ऐसे में उन्हें अपना परिणाम देखने के लिए विद्यालयों का सहारा लेना होगा। सहारा क्यों लेना होगा? क्योंकि परीक्षा परिणाम अपनी नामांकन संख्या या पंजीकरण संख्या की मदद से बोर्ड वेबसाइट पर लॉगिन करके देखना होगा। यानी अब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका कराया जाता है वो रजिस्ट्रेशन नंबर और डीओबी यानी डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत आपको पड़ सकती है। तो जिन विद्यार्थियों के पास अपने नामांकन या पंजीकरण संख्या नहीं है उन्हें विद्यालय जाकर उसे लेना होगा। बता दें कि इस बार कोरोना के संक्रमण के कारण बोर्ड परीक्षा नहीं हुई, लिहाजा विद्यार्थियों को ना प्रवेश पत्र मिले ना रोल नंबर मिले। ऐसे में पिछले साल तक विद्यार्थियों अपना रोल नंबर डालकर परिणाम देख लेते थे, लेकिन इस बार रोल नंबर ना मिलने के कारण नामांकन और पंजीकरण संख्या के माध्यम से परिणाम जारी किया जाएगा। तो ऐसी सूचना मिल रही है कि आपको अपने नामांकन संख्या के अनुसार ही देख पाएँ। और यहाँ बताया गया कि जिला विद्यालय निरीक्षक मनोज कुमार ने बताया कि एक जुलाई से विद्यालय खुल गए हैं और बोर्ड परीक्षा परिणाम कभी भी जारी हो सकता है। लिहाजा बोर्ड ने विद्यालयों को सभी विद्यार्थियों की रोल लिस्ट भेजकर उसका सत्यापन करने के लिए निर्देश दिए हैं। इसमें विद्यालय विद्यार्थियों के कागजों में दर्ज जानकारी से सत्यापित करेंगे कि उन कहीं उनमें कोई गलती तो नहीं। संशोधन होने पर बोर्ड कार्यालय को व्हाट्सएप और संशोधन कराया जाएगा। यह काम 10 जुलाई तक करने के निर्देश दिए गए हैं। बोर्ड चाहता है कि इससे पूरा होने के बाद परिणाम जारी किया जाए ताकि विद्यार्थियों को जानकारी में कोई गलती ना रहे। तो यहाँ पर क्या, क्योंकि बताया गया है कि आप परिणाम जो अपना देखेंगे वो अपने नामांकन संख्या यानी रजिस्ट्रेशन नंबर्स के थ्रू देखेंगे। और ये अब मान के चलिए 10 जुलाई तक तो कोई चांस नहीं, 10 जुलाई के बाद ही पूरी संभावना होगी आपके Result आने की। तो मिलते हैं जैसे अगली अपडेट आती है आपके Result से संबंधित, तब तक बने रहें चैनल पर, सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय।